हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का welcome है नथिंग Impossible के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में हम लोग UGC NET फर्स्ट पेपर में 29 सितंबर 2020 को शिफ्ट 2 में जो पेपर हुआ था उसके 25 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इसके साथ ही साथ मेरा प्रयास रहेगा कि आप इन सभी क्वेश्चन को प्रैक्टिस सेट की तरह भी अटेम्प्ट करें, इससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी। आपके सभी क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी होंगे और क्वेश्चन से जुड़े जो इम्पोर्टेंट डिटेल्स हैं या इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उसको भी मैं डिस्क्राइब करता हुआ चलूँगा, ताकि आपके एक क्वेश्चन से जो है एक आध, एक या दो या तीन क्वेश्चन इस तरीके से बनते चलें। और आपको पता है जैसे कि बहुत सारे ऐसे भी क्वेश्चन होते हैं जो रिपीट होते हैं, थोड़े से वर्ड में करेक्शन कर दिए जाते हैं या वर्ड को चेंज कर दिया जाता है, लेकिन क्वेश्चन वही रहता है, थोड़ा सा समझना होता है, फिर आप उस क्वेश्चन का आंसर कर पाएंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन नंबर 1 को देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 में पूछा जा रहा है कि कोई शिक्षक अपनी कक्षा में वांछित अधिगम परिणाम सुनिश्चित करने के लिए प्रश्न उत्तर सत्र का प्रयोग करता है। इस प्रक्रिया में वह किसी विद्यार्थी द्वारा दिए गए कुछ उत्तरों के लिए निम्नलिखित प्रकार की टिप्पणी करता है। और ये टिप्पणी क्या है? हाँ, आप सही हैं, उत्तम। अब आपको बताना है इन सभी विकल्पों में से कि कौन सा ऑप्शन सही है। क्या सकारात्मक फीडबैक है ये, बी है नकारात्मक फीडबैक है, सी है समपुष्टिपरक फीडबैक है, या डी सुधारात्मक फीडबैक है। तो इन चारों विकल्पों में से जो राइट आंसर है उसको आप कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी बहुत अच्छे तरीके से, इसके साथ साथ क्वेश्चन को मैं डिस्क्राइब भी करता हुआ चलूँगा। तो कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का जो है आंसर जरूर बताएं। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सकारात्मक फीडबैक। अब ये सकारात्मक फीडबैक कैसे हो जाएगा, तो क्वेश्चन को जब आप अच्छे से समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये सकारात्मक फीडबैक कैसे है। देखिए इसमें बताया गया कि कोई शिक्षक अपनी कक्षा में वांछित अधिगम परिणाम सुनिश्चित करने के लिए प्रश्न उत्तर सत्र का प्रयोग करता है और इसी प्रक्रिया के दौरान वो किसी विद्यार्थी से जो, जो है उत्तर जो है प्राप्त करता है और उस उत्तर के परिणाम स्वरूप वो कहता है उस विद्यार्थी के लिए हाँ आप सही हैं, यानी कि जो उसने आंसर बताया वो उसको सही लगा शिक्षक को। तो ये किस प्रकार का फीडबैक है? सकारात्मक। यानी कि आप अगर कक्षा में किसी विद्यार्थी से कुछ भी पूछते हैं, क्वेश्चन पूछते हैं या किसी टॉपिक से रिलेटेड, अगर वो आंसर देता है तो इसको हम सकारात्मक फीडबैक के अंतर्गत जानते हैं। अगर वो गलत जवाब देता है या कुछ और, तो ये आपका नकारात्मक फीडबैक होगा कि आपका आंसर सही नहीं है। लेकिन यहाँ प्रश्न में जैसे पूछा जा रहा है उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन ही क्या हो जाएगा, राइट आंसर। तो आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, वीडियो लगेगा कि फास्ट है तो वीडियो को पॉज करिएगा, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा, फिर उसका आंसर देने का प्रयास करिएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टू। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि शिक्षण अधिगम उद्देश्यों के संज्ञानात्मक क्षेत्र में निम्नांकित में से किसे अधिगम परिणामों के उच्चतर प्रकार के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा। उसके संदर्भ में यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं और नीचे दिए गए विकल्पों में से आपको सही उत्तर का चुनाव करना है। तो पहले आपको यहाँ पर पढ़ लेना है सभी स्टेटमेंट्स को जो शिक्षण अधिगम उद्देश्यों के संज्ञानात्मक क्षेत्र में निम्नांकित में से या इन सभी विकल्पों में से किसे अधिगम परिणामों के उच्चतर प्रकार के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा। पहला दिया है ज्ञान और अवबोध, बी है अवधारणात्मक तत्वों का विश्लेषण, सी है अर्जित ज्ञान और कौशल का अनुप्रयोग, डी है संश्लेषण जिसमें विचारों की सृजनात्मक व्यवस्था निहित हो, और ई है मूल्यांकन जिसमें आंतरिक एवं बाह्य मानकों के अनुप्रयोग द्वारा निर्णय लिया गया हो। तो इस प्रश्न का क्या ऑप्शन ए सही हो जाएगा या ऑप्शन बी या ऑप्शन सी या ऑप्शन डी? तो कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर जरूर बताइएगा। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका बी और डी और ई आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। देखिए बी में बताया गया है अवधारणात्मक तत्वों का विश्लेषण और डी में है संश्लेषण जिसमें विचारों की सृजनात्मकता व्यवस्था निहित हो, और ई जो है मूल्यांकन जिसमें आंतरिक एवं बाह्य मानकों के अनुप्रयोग द्वारा निर्णय लिया हो। तो यहाँ पर जो है आपका ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगर कमेंट बॉक्स में आपने ऑप्शन डी, अ, सही, अ, सही आंसर जो है लगाया होगा तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको भी आप समझ लीजिए। देखिए, अ, शिक्षण अधिगम उद्देश्यों के संज्ञानात्मक क्षेत्र में बी एस ब्लूम महोदय ने मानसिक प्रक्रियाओं की जटिलता के अनुसार अधिगम परिणाम का, अ, क्रमानुसार वर्गीकरण किया है, अ, जिसे छह वर्गों में जो है उन्होंने विभाजित किया है। पहला है ज्ञान, दूसरा है अवबोध, तीसरा है अनुप्रयोग और यहाँ पे चौथा है विश्लेषण और पांचवा है संश्लेषण और छठवां है मूल्यांकन। तो ये वर्गीकरण आपको याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन में पूछा गया कि शिक्षण अधिगम उद्देश्यों के संज्ञानात्मक क्षेत्र में निम्नांकित में से या इन सभी विकल्पों में से अधिगम परिणाम के उच्चतर प्रकार के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा। तो यहाँ पर बी, डी और ई ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए इसमें पूछा जा रहा है नीचे दो कथन दिए गए हैं तो कथन को पढ़ना है, फिर नीचे दिए गए विकल्पों के अनुसार सही आंसर हमें बताना है। पहला कथन दिया गया कि इष्टतम निष्पादन परीक्षण परीक्षार्थियों के ज्ञान एवं उसकी योग्यता की चरम सीमा के आकलन हेतु अभिकल्पित होते हैं। कथन दो में दिया गया है कि विशिष्ट उत्तर परीक्षण परीक्षार्थियों के व्यवहार एवं अभिलक्षणों के मापन हेतु अभिकल्पित होते हैं। तो उपयुक्त कथनों के अवलोकन के बाद निम्नांकित विकल्पों में से सही उत्तर का चुनाव करना है। क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही है? कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर जरूर बताइएगा। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, कथन एक और कथन दो दोनों सही हो जाएंगे यहाँ पर आपका इस क्वेश्चन के अनुसार। तो देखिए इसको समझ लेते हैं थोड़ा सा। तो देखिए शैक्षिक उपलब्धि परीक्षण के अंतर्गत दो मुख्य परीक्षण स्वीकार किए जाते हैं। एक तो आपका होता है इष्टतम निष्पादन परीक्षण, दूसरा होता है विशिष्ट उत्तर परीक्षण। इसमें इष्टतम निष्पादन परीक्षण में एक साथ कई क्षेत्रों में अंतर्निहित क्षमताओं का मापन किया जाता है और इसके माध्यम से परीक्षार्थियों के ज्ञान एवं उनकी योग्यता की चरम सीमा का आकलन भी किया जाता है। इसलिए हमारा कथन पहला जो है क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। इसी प्रकार से जो हमारा दूसरा है विशिष्ट उत्तर परीक्षण के अंतर्गत जो है किसी विशिष्ट अभिक्षमता का मापन करते हैं और शैक्षिक क्षेत्र में यह परीक्षण परीक्षार्थियों के व्यवहार एवं अभिलक्षणों के मापन में भी उपयोग होता है। इसलिए हमारा कथन दो भी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें जो मैंने अभी बताया आपको वो मेंशन है व्यवहार एवं अभिलक्षणों के मापन हेतु अभिकल्पित होते हैं। तो इसलिए हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर और ये मैचिंग वाला क्वेश्चन है। देखिए सूची वन में दिया गया है व्यवहार परक शिक्षण प्रवीणताएं तथा सूची दो में उनके विवरण दिए गए हैं। तो हमें सूची वन को सूची दो के साथ क्या करना है, मिलान करना है और नीचे दिए गए विकल्पों के अनुसार अपना सही उत्तर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए मैंने स्टार्टिंग में ही बोला कि वीडियो लगे फास्ट है तो वीडियो को पॉज करिएगा, क्वेश्चन को इत्मीनान से पढ़िएगा, समझिएगा, फिर उसके बाद से कमेंट बॉक्स में अपना आंसर देने का प्रयास करिएगा। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर दिया गया है अनुदेशन, तो ये आपका मैच करेगा किसके साथ, तीसरे के साथ मैच करेगा। अधिगम संवर्धन हेतु शिक्षक द्वारा पद्धतियों और क्रियाओं का अनुप्रयोग जो है अनुदेशन होता है। देखिए जबकि पहले सूची में यही बताया गया व्यवहारपरक शिक्षण की प्रवीणताएं और दूसरे में उसका विवरण दिया गया है। ठीक है, तो बी देखिए बी आपका मैच करेगा चौथे के साथ यहाँ पे संप्रेषण, शाब्दिक एवं अशाब्दिक रूप में सोच एवं विचारों का संप्रेषण करना जो है संप्रेषण कहलाता है। प्रबंधन क्या होता है, देखिए प्रबंधन का जो मैच करेगा वो पहले के साथ आप मैच कर लेंगे इसको। ठीक है, कार्य संगत क्रियाओं को अधिकाधिक बनाना तथा कार्य असंगत क्रियाओं को न्यूनतम बनाना जो है प्रबंधन होता है। और फिर उसके बाद से डी जो आपका मैच करेगा वो दूसरे के साथ मैच करेगा। यहाँ पे संयमन, समूहों, व्यवहारों एवं गतियों पर नजर रखना तथा उन पर तत्काल प्रतिक्रिया, प्रतिक्रिया देना, ये संयमन है। ठीक है, इसको बोलते हैं मॉनिटरिंग। देखिए संयमन को क्या बोलते हैं, मॉनिटरिंग, यानी ध्यान रखना। अगर कोई कार्य कर रहा है व्यक्ति और कोई गड़बड़ कर रहा है तो तुरंत जो है उस पर प्रतिक्रिया देना, यहाँ पर इसका जो है पूरी तरीके से विवरण हो जाएगा। तो आशा करता हूँ कि जैसे हमने मैच करा वैसे आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया और आपने भी इसी तरीके से मैच किया होगा। तो यहाँ पर जो है आपका राइट आंसर जो है जिस हिसाब से हमने मैच किया उसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए ये आपका अभिकथन और तर्क वाला क्वेश्चन है और इसको आपको पढ़ना होगा, फिर उसके बाद से नीचे जो चार विकल्प दिए गए हैं उसके अनुसार आपको सही आंसर देना होगा। तो पहला अभिकथन ए दिया गया है कि निर्माणात्मक मूल्यांकन उसे कहा जाता है जब शिक्षण अधिगम व्यवस्था में सुधार की गुंजाइश एवं संभावना तलाशने का प्रयास होता है। तर्क है आपका कि इस प्रकार का मूल्यांकन अनौपचारिक होता है तथा अनुदेशन या शिक्षण की अवधि में घटित होता है। तो अब आपको बताना है कि उपयुक्त कथनों का आपको अवलोकन करना है। यहाँ पे टाइप मिस्टेक का अवलोकन होगा, अवलोकन का मतलब समझना है इसको। फिर उसके बाद से नीचे दिए गए विकल्पों के अनुसार आपको सर्वाधिक उपयुक्त आंसर यानी कि जो सबसे सही लगे उसका चुनाव करना है। क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। यहाँ पर ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की क्या है, सही व्याख्या कर रहा है। देखिए अभिकथन में बताया गया है यहाँ पर कि निर्माणात्मक मूल्यांकन की वह प्रक्रिया है जिसमें शिक्षण अधिगम के अंतर्गत कक्षा शिक्षण में सुधार की गुंजाइश एवं संभावना तलाशने का प्रयास होता है, जिससे शिक्षण प्रक्रिया में किसी बाधा या रुकावट आने पर मूल्यांकन के आधार पर नई युक्तियों व शिक्षण विधियों को अपनाया जा सके। इसलिए हमारा अभिकथन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, क्योंकि जो मैंने अभी आपको बताया वो इस कथन में पूरी तरीके से मेंशन किया गया है कि निर्माणात्मक मूल्यांकन उसे कहा जाता है जब शिक्षण अधिगम व्यवस्था में सुधार की गुंजाइश एवं संभावना तलाशने का प्रयास होता है। फिर तर्क में क्या बताया गया है, तो देखिए तर्क में बताया गया है कि यहाँ पर इस प्रकार का मूल्यांकन औपचारिक होता है तथा अनुदेशन की अवधि में घटित होता है, और इस प्रकार से हमारा तर्क क्या है वो भी सही हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर ये मेंशन है। तो ये क्वेश्चन आपने जो है इसका राइट आंसर ऑप्शन ए लगाया होगा कमेंट बॉक्स में। आशा करता हूँ कि आपका आंसर सही होगा। आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि शोध की किस विधि में निराश्रित चर में हेरफेर तथा बाह्य चरों का नियंत्रण न तो संभव है और न वांछनीय। इन चारों विकल्पों में से आपको सही आंसर बताना है। प्रयोगात्मक विधि में, बी ऑप्शन है कार्योत्तर विधि में, सी है ऐतिहासिक विधि में, डी है वर्णनात्मक सर्वेक्षण विधि में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में उसका जो है आंसर आपको बताना है। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी कार्योत्तर विधि में। क्वेश्चन में पूछा गया कि शोध की किस विधि में निराश्रित चर में हेर फेर तथा बाह्य चरों का नियंत्रण न तो संभव है और न ही वांछनीय है। तो इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए शोध की कार्योत्तर विधि में निराश्रित चर में, जो कि मैंने अभी बताया, हेर फेर तथा बाह्य चरों का नियंत्रण न तो संभव है और न ही वांछनीय। इसे कार्य कारण तुलनात्मक और घटनाोत्तर अनुसंधान के नाम से भी जाना जाता है। यह विधि यह मानती है कि किसी परिस्थिति अथवा घटना के घटित होने का कोई न कोई कारण अवश्य होता है। सामान्यतः इस विधि का प्रयोग जो है उन अनुसंधान कार्यों में किया जाता है जहां अन्य कोई परीक्षण सरलता से संभव नहीं हो सकता है। उस स्थिति में जो है कार्योत्तर विधि का जो है इस्तेमाल किया जाता है। तो आशा करता हूं कि आपने राइट आंसर ऑप्शन बी लगाया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नांकित में से उन कथनों की पहचान कीजिए जो गुणात्मक शोध के प्रतिमान की विशेषताओं को परिलक्षित करते हैं। उसके संदर्भ में यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं और आपको नीचे दिए गए चार विकल्पों में से जो है सही आंसर बताना है इस क्वेश्चन का। तो देखिए सबसे पहले क्वेश्चन को आप समझिए, इन सभी विकल्पों में से उन कथनों का पहचान हमें करना है जो गुणात्मक शोध के प्रतिमान की विशेषताओं के बारे में बताते हों। तो सबसे पहले दिया गया है शोधकर्ता, शोधकर्ता अपने प्रदत्तों का विश्लेषण आगमन रीति से करने की ओर उन्मुख होते हैं। बी है मुख्य शोध परिकल्पना शून्य परिकल्पना के माध्यम से परिचित होते हैं। और सी दिया गया प्रदत्त शब्दों एवं चित्रों के रूप में होते हैं। डी है वास्तविक परिदृश्य प्रदत्तों के प्रत्यक्ष स्रोत होते हैं। और ई है इसमें यहाँ माना जाता है कि सामाजिक तथ्य एकल वस्तुनिष्ठ यथार्थ के रूप में पाए जाते हैं। तो क्या इस क्वेश्चन में ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है, डी सही है? कमेंट बॉक्स में आपको जवाब देना है। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पहला, और आपका फिर सी और उसके बाद से डी आपका राइट हो जाएगा। पहले में बताया गया है शोधकर्ता अपने प्रदत्तों का विश्लेषण आगमन रीति से करने की ओर क्या होता है, उन्मुख होता है। ठीक है, आगमन का मतलब आपको पता है कि इसमें पहले जो है एग्जाम्पल दिया जाता है, फिर उसके बाद से जो है चीज़ों को समझने का प्रयास किया जाता है। देखिए आगमन विधि के अंतर्गत जो है विशिष्ट से सामान्य की तरफ हम लोग जाते हैं। जैसे कि किसी भी कॉन्सेप्ट या सिद्धांत को समझाना है तो सबसे पहले उसका उदाहरण जो है विद्यार्थियों के सामने रखेंगे और जो कि वो जानता हो उसके आसपास से एग्जाम्पल लेंगे, फिर उसके बाद देन सिद्धांत के बारे में उसको बताने का प्रयास करेंगे। लेकिन निगमन, निगमन विधि के अंतर्गत इसका विपरीत होता है, पहले नियम के बारे में बताया जाता है, फिर उसके बाद से एग्जाम्पल दे के उसको समझाने का प्रयास किया जाता है। तो आगमन विधि को ज्ञात से अज्ञात की ओर भी कहा जाता है, विशिष्ट से सामान्य की ओर और मूर्त से अमूर्त की ओर। तो इसे आप जरूर याद रखिएगा क्योंकि यहाँ पे इससे कई सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, फिर इसके बाद से जो सी आपका था प्रदत्त शब्दों एवं चित्रों के रूप में होते हैं। तो यहाँ पे जो डेटा होता है या जो प्रदत्त होते हैं वो फिगर्स या चित्रों के रूप में होते हैं। और ई था इसमें यह माना जाता है कि सामाजिक तथ्य एकल वस्तुनिष्ठ यथार्थ के रूप में पाए जाते हैं। तो यहाँ पर ये तीनों आपका सही हो जाएगा। गुणात्मक शोध के प्रतिमान की विशेषताओं को ये सभी क्या करते हैं, परिलक्षित करते हैं। तो इसलिए हमारा ऑप्शन डी क्या है, राइट आंसर, और आपने भी ऑप्शन डी ही राइट आंसर लगाया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर एट। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि परिमाणात्मक शोध प्रतिमान के अंतर्गत निम्नांकित में से किन प्रतिदर्श प्रतिचयन विधियों की वरीयता दी जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे प्रतिदर्श होते हैं, जो डेटा होता है, जो सैंपल होता है, उनको किस प्रकार से चयन किया जाए उसके संबंध में यहाँ पे कुछ तरीके दिए गए हैं और उसमें से कौन सा हमारा सही हो जाएगा परिमाणात्मक शोध प्रतिमान के अंतर्गत हमें इन चारों विकल्पों में से बताना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर पहला दिया गया है साधारण यादृच्छिक प्रतिचयन, बी है स्तरित प्रतिचयन और सी है अनुपातिक प्रतिचयन और डी है स्नोबॉल प्रतिचयन और ई है व्यवस्थित प्रतिचयन। तो अब नीचे दिए गए विकल्पों में से जैसे ऑप्शन ए या ऑप्शन बी या ऑप्शन सी या ऑप्शन डी में से कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कमेंट बॉक्स में आपको आंसर करना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे केवल आपका ए, बी और उसके बाद से ई क्या हो जाएगा राइट आंसर। साधारण यादृच्छिक प्रतिचयन, फिर इसके बाद स्तरित प्रतिचयन और ई है व्यवस्थित प्रतिचयन जो है क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। देखिए परिमाणात्मक शोध को इंग्लिश में क्वांटिटेटिव रिसर्च या मात्रात्मक शोध भी कहा जाता है। ठीक है, और इस शोध में अभिकल्प पूर्व ही निर्धारित कर लिए जाते हैं और यह निगमनात्मक पद्धति का अनुसरण करता है। देखिए परिणात्मक परिमाणात्मक शोध में प्रयुक्त प्रतिचयन प्रविधियां कई तरह की होती हैं, जिसमें से हमने तीन देखा, लेकिन कुछ और हैं उनको भी आप याद रखिएगा। अगर ये ऑप्शन नहीं देता है कुछ और देता है तो आप उनको भी राइट आंसर कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले होता है इसमें साधारण आकस्मिक या यादृच्छिक न्याय दर्शन, जो कि इसमें दिया गया है पहले ऑप्शन ए में। दूसरा है यादृच्छिक संख्या सारणी का प्रयोग, और तीसरा है व्यवस्थित प्रतिदर्शन, और चौथा है स्तरित यादृच्छिक या आकस्मिक न्याय दर्शन, और पांचवा है गुच्छ न्याय दर्शन, और छठवां है द्विश प्रतिदर्शन। तो यहाँ पर हमारा ये जो ए, बी और ई क्या है राइट है इस क्वेश्चन का, इसलिए ऑप्शन बी हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर, क्योंकि क्वेश्चन में यही पूछा गया था कि परिमाणात्मक शोध प्रतिमान के अंतर्गत इन सभी विकल्पों में से किन प्रतिदर्श प्रतिचयन विधियों को वरीयता दी जाती है इसके अंतर्गत। तो यहाँ पर ये तीनों आपका राइट है और ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, और आपने भी ऑप्शन बी राइट आंसर लगाया होगा इस क्वेश्चन का। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए ये भी मैचिंग वाला क्वेश्चन है। सूची वन में जो है यहाँ पर शोध अवधारणाएं दी गई हैं, जबकि सूची दो में उनका विवरण दिया गया है, यानी शोध अवधारणाओं का विवरण सूची दो में दिया गया है और सूची वन में शोध अवधारणाएं दी गई हैं, और आपको जो है मैच करना है सूची वन को सूची दो के साथ, और नीचे जो चार विकल्प दिए गए हैं उसमें से आपको सही आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आइए इसको मैच कर लेते हैं। आप ऐसा करिएगा कि वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, फिर उसके बाद से कमेंट बॉक्स में अपना जवाब दीजिएगा। यहाँ पर मैं क्वेश्चन को सॉल्व करा देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर मैच करेगा आपका जो परिकल्पना या हाइपोथीसिस है वो यहाँ पर चौथे के साथ मैच करेगा। यहाँ पे एक अंतिम कथन जिसके अंतर्गत दो या दो से अधिक चरों के मध्य संबंध संसूचित किए जाते हैं वो हाइपोथीसिस या परिकल्पना होता है। यानी किसी कार्य को करने से पहले या कोई भी आप कुछ भी वर्क कर रहे हैं या रिसर्च कर रहे हैं तो आपको हाइपोथीसिस सबसे पहले करना या परिकल्पना करना उसका जरूरी है कि कैसे आप रिसर्च को कंप्लीट करेंगे, कैसे डेटा कलेक्ट करेंगे, कैसे उस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो एक परिकल्पना आप बनाएंगे, उसके बाद से जो है आप अपना आगे का कार्य करेंगे। फिर बी जो है यहाँ पे प्रतिदर्श, न्यायदर्श, सैंपल, ये किसके साथ मैच करेगा? तो ये जो है तीसरे के साथ मैच करेगा। यहाँ पर बड़े समूह के प्रतिनिधित्व हेतु एक छोटा समूह का गठन, यानी कि प्रतिदर्श, न्यायदर्श या सैंपल क्या होता है कि जैसे कोई प्रॉब्लम है, किसी प्रॉब्लम पे आप रिसर्च कर रहे हो, तो मान लो कि पॉपुलेशन के ऊपर आप रिसर्च करें कि पॉपुलेशन में कितने लोग गरीब हैं और कितने लोग अमीर हैं, इस तरीके से कोई भी आपका वहाँ पे रिसर्च का टॉपिक हो सकता है। फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूँ, तो आप सभी लोगों को जो है क्या करेंगे, अपने रिसर्च का पार्ट नहीं बनाएंगे, यानी सभी लोगों की काउंटिंग नहीं करेंगे कितने लोग गरीब हैं कितने लोग अमीर हैं। तो आप कुछ एक पर्टिकुलर सैंपल लेंगे, या एक हज़ार व्यक्ति ले सकते हैं या दो हज़ार या दस हज़ार व्यक्ति लेंगे, और उससे जो आपका निष्कर्ष निकलेगा रिसर्च का वो आप पूरी पॉपुलेशन पे क्या करेंगे, इम्प्लीमेंट कर देंगे। यही है प्रतिदर्श या न्यायदर्श या सैंपल, जो कि यहाँ पर बताया गया है कि बड़े समूह के प्रतिनिधित्व हेतु एक छोटे समूह का गठन करते हैं और उस पर रिसर्च करते हैं और उसका जो डेटा निकल के आता है उसको हम पूरे जो है लोगों पे क्या करते हैं, इम्प्लीमेंट कर देते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद से यहाँ पे सी जो है शोध उपकरण या रिसर्च टूल, ये किसके साथ मैच करेगा? ये आपका दूसरे के साथ यहाँ पे मैच करेगा। प्रविधि या जिनके अनुप्रयोग द्वारा शोध में प्रदत्त संकलन किया जाता है, यानी कि रिसर्च टूल या उपकरण जिनके अनुप्रयोग या प्रयोग के द्वारा शोध में जो प्रदत्त यानी कि डेटा होता है उसको क्या किया जाता है, कलेक्ट किया जाता है या संकलित किया जाता है। फिर डी जो है आपका अ अपरामितिक परीक्षण, ठीक है, तो यहाँ पे जो है इंग्लिश में इसको नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट भी कहा जाता है। तो ये आपका मैच करेगा किसके साथ, ये पहले के साथ मैच करेगा। यह एक सांख्यिकी परीक्षण है जिसमें प्रचालु के बारे में कोई पूर्वधारणा नहीं होती है, तो ये आपका इसके साथ मैच कर जाएगा। तो अब करना क्या है आपको कि नीचे दिए गए विकल्पों में से आपको सही उत्तर चुनना है। तो जिस हिसाब से आपने मैच किया है उसके अकॉर्डिंग जो है आपको क्या करना है, सही आंसर जो है यहाँ पे ट्रिक करना है। तो जिसके अनुसार हमने मैच किया वो ऑप्शन हमारा क्या राइट आंसर हो जाएगा, तो इसमें हमारा ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर। जिस हिसाब से हमने मिलाया ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, और आपने भी ऑप्शन ए राइट आंसर जो है कमेंट बॉक्स में बताया होगा। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि नीचे दो कथन दिए गए हैं, पहला अभिकथन है और दूसरा तर्कार, यानी अभिकथन और तर्क वाला ये क्वेश्चन है। अभिकथन और तर्क को पढ़ना होता है, फिर उसके बाद से उपयुक्त कथनों का अवलोकन करना होता है, यानी इसको समझना होता है, और जो नीचे चार विकल्प दिए गए हैं उसके अनुसार सही आंसर बताना होता है। तो देखिए अभिकथन को पहले पढ़ते हैं। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि क्रॉस ब्रेक उसे कहते हैं जिसमें आवृत्ति या प्रतिशत रूप में प्रदत्तों की सांख्यिकी या सारणीबद्ध प्रस्तुति होती है, जिसमें चरों के मध्य संबंध देखने के लिए उनका भागों में विभाजन किया जाता है। तर्क क्या बताया जा रहा है कि श्रेणियों का निर्धारण शोध परिकल्पना के अनुसार किया जाता है। और यहाँ पर आपको अभिकथन और तर्क को अच्छे से समझ के जो है इन चारों विकल्पों में से सही आंसर देना है, या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही है। कमेंट बॉक्स में जो है इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को बताना है। तो देखिए इस इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका यहाँ पर ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ए और आर दोनों सही है और आर ए की क्या है, सही व्याख्या है। तो अब हम समझ लेते हैं कि इसमें क्रॉस ब्रेक क्या होता है, यानी कि कैसे ये सही है। तो देखिए क्रॉस ब्रेक से यह आशय है यानी कि आवृत्ति या प्रतिशत के रूप में प्रदत्तों की सांख्यिकी या सारणीबद्ध प्रस्तुति से है। यानी कि क्रॉस ब्रेक का क्या आशय है, आवृत्ति या प्रतिशत रूप में प्रदत्तों के सांख्यिकी या सारणीबद्ध प्रस्तुति से जो है क्रॉस ब्रेक का आशय है, जिसमें चरों के मध्य सहसंबद्धता देखने के लिए उनका विभाजन किया जाता है। और क्रॉस ब्रेक को वर्ग परीक्षण यानी कि ची स्क्वायर टेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। इस विधि का प्रयोग गुणों की स्वतंत्रता के रूप में परीक्षण में किया जाता है, इसलिए हमारा अभिकथन ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। और तर्क में देखिए बताया गया है कि क्रॉस ब्रेक के माध्यम से जब चरों के मध्य सहसंबद्धता का पता चलता है तो इसके उपरांत ही शोध परिकल्पना के अनुसार श्रेणियों का निर्धारण किया जाता है। तो यहाँ पर श्रेणियों का निर्धारण किसके अनुसार किया जाता है, क्रॉस यहाँ पे जैसे मैंने अभी बताया क्रॉस ब्रेक के माध्यम से जब चरों के मध्य सहसंबद्धता का पता चलता है तो इसके उपरांत शोध परिकल्पना के अनुसार श्रेणियों का निर्धारण होता है, इसलिए तर्क हमारा सही है और तर्क जो है अभिकथन को एक्सप्लेन कर रहा है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर, और आपने भी ऑप्शन ए राइट आंसर लगाया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 11, और यहाँ से जो है आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन वाला जो है क्वेश्चन स्टार्ट होता है। आपको पता है कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के भी पाँच क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे जाते हैं और डीआई के यानी डाटा इंटरप्रिटेशन के। तो यहाँ पर ये जो प्रीवियस ईयर का रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का क्वेश्चन है, उनतीस सितंबर 2020 शिफ्ट वन में ये पेपर हुआ था और इसी का ये क्वेश्चन है। तो देखिए रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन होता है और इसके साथ साथ डीआई का, अगर उसको आप अच्छे से सॉल्व कर लेते हो तो आपका कोई भी क्वेश्चन बाहर एग्जाम से नहीं जाएगा, ठीक है। आपका क्वेश्चन बन जाएगा, गद्यांश दूसरे टाइप से दिए हो सकते हैं और जो डीआई के जो चार्ट होते हैं वो अलग तरीके से हो सकते हैं, लेकिन जब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे तो उसमें सारे मेथड्स मिल जाएंगे आपको और उन सभी क्वेश्चन के आधार पे आप जो है जो आने वाला एग्जाम है उनमें क्वेश्चन डीआई के और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के आसानी के साथ बना लेंगे। तो देखिए इसको करना क्या होता है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में कि या तो आप पहले, पहले क्या करेंगे, सारा पैराग्राफ जो है या गद्यांश जो है आप पढ़ लेंगे और उसके बाद से एक एक करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, या तो क्वेश्चन को पढ़िए फिर उसके बाद से एक एक पैराग्राफ के अनुसार जो है आप क्वेश्चन का आंसर देते हुए चलिए, ठीक है। तो यहाँ पर कोई इसका बेस्ट मेथड्स नहीं है, कह सकते कि नहीं इसका कोई फॉर्मूला है, इसको अच्छे से पढ़ना है क्योंकि डायरेक्ट आंसर आपको गद्यांश में नहीं मिलेगा, थोड़ा सा क्लू मिलेगा, उसी के अनुसार आपको सही आंसर ट्रिक करना होगा। तो 11 से 15 तक उत्तर जो है हमें इस गद्यांश के गद्यांश के अनुसार देना है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 11 में पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन परिवर्तन के प्रतिरोध को रोकता है। पहला है नेतृत्व व्यवहार का ज्ञान, बी है परिणाम पर प्रतिबंध को हटाना, सी है कार्मिक विवाद और डी है गैर उत्पादक संगठन। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे गद्यांश का पहली लाइन या पैराग्राफ पढ़ना होगा। तो मानव व्यवहार के बारे में अभी बहुत कुछ जाना गया है और अनुत्तरित प्रश्न बने हुए हैं और आगे अनुसंधान करना आवश्यक है। अभिप्रेरणा, नेतृत्व व्यवहार और परिवर्तन के बारे में ज्ञान कई कारणों से प्रबंधकों के लिए मुख्य मुद्दा बना रहेगा। यह मानव संसाधनों के प्रभावी नेतृत्व में सुधार कर सकता है। यह परिवर्तन के प्रतिरोध को रोकने, निष्कर्ष और कार्मिक विवादों को रोकने के रोकने में मदद कर सकता है और इससे संगठन प्रायः ज़्यादा उत्पादक बन सकता है। तो आप देखेंगे कि इस पैराग्राफ में आपको आंसर लगभग मिल चुका है, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा गया कि इनमें कौन सा परिवर्तन के प्रतिरोध को रोकता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर आपका हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेतृत्व व्यवहार का ज्ञान जो है परिवर्तन प्रतिरोध को रोकता है। यहाँ पर देख सकते हैं साफ साफ बताया गया है, नेतृत्व में सुधार कर सकता है, ठीक है, और यह परिवर्तन के प्रतिरोध को रोकने, निष्कर्ष और कार्मिक विवादों को रोकने में मदद कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर यही पूछा गया प्रतिरोध को कौन सा रोकता है यहाँ पर ऑप्शन, तो नेतृत्व व्यवहार का ज्ञान जो है प्रति, परिवर्तन प्रतिरोध को रोकता है। तो ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि व्यवहारिक विज्ञान के सैद्धांतिक ढांचे को लागू करने के लिए मूल्य परिमाण क्या है, इन चारों विकल्पों में से बताना है। पहला है अपने ज्ञान में परिवर्तन, बी है दूसरे लोगों के साथ काम करते समय अपने व्यवहार में परिवर्तन करना, सी है मानव व्यवहार समझने योग्य न हो, और डी है मूल्यवर्धित ढांचे का उद्भव। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमें राइट आंसर, हमने यहाँ तक पैराग्राफ पढ़ा था गद्यांश का, फिर उसके बाद से नेक्स्ट पैराग्राफ पढ़ेंगे हम। हमारा आशय है कि हम एक अवधारणात्मक ढांचा बनाएं जो व्यवहारिक विज्ञान के निष्कर्ष को लागू करने में आपकी मदद कर सके। इस प्रकार के ढांचे के मूल्य से किसी के ज्ञान में परिवर्तन नहीं होता, बल्कि इससे लोगों के कार्य करने के व्यवहार में परिवर्तन होता है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, दूसरे लोगों के साथ काम करते समय अपने व्यवहार में परिवर्तन करना, जो कि यहाँ पर मेंशन किया गया है, आप देख सकते हैं। क्योंकि क्वेश्चन में पूछा गया कि व्यवहारिक विज्ञान सैद्धांतिक ढांचे को लागू करने के लिए मूल, मूल परिणाम, सॉरी, मूल परिमाण क्या है, तो यहाँ पे दूसरे लोगों के साथ काम करते समय जो है व्यवहार में परिवर्तन करना जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं कि पैराग्राफ में साफ-साफ मेंशन है कि मूल्य से किसी ज्ञान में परिवर्तन नहीं होता, बल्कि इससे लोगों के कार्य करने के व्यवहार में परिवर्तन होता है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या है, ऑप्शन नंबर बी। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि प्रत्येक मूल्य सक्षमता के लिए क्या आवश्यक है। पहला ऑप्शन है विशिष्टता, बी है स्थितिजन्य आकस्मिकता और सी है अन्य के साथ अंतर संबंध और डी है इसके अधिगम में विविध पहल। तो जहां तक हमने पैराग्राफ पढ़ा था उसके आगे से पढ़ेंगे ताकि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर इसमें फाइंड हो जाए। देखिए मैं बार बार कह रहा हूं कि डायरेक्ट आपको आंसर पूरे गद्यांश में नहीं मिलेगा, इनडायरेक्टली मिलेगा और आप इनडायरेक्टली आपको आंसर मिलेगा और समझ के ही आपको आंसर सही लगाना है। और ये तभी हो पाएगा जब आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन की बहुत सारी प्रैक्टिस करेंगे, तब आपका क्वेश्चन एक भी गलत नहीं होगा। तो देखिए पैराग्राफ हमने यहाँ तक पढ़ा था, ठीक है। उसके बाद से अगला पैराग्राफ हम पढ़ेंगे अनुकूलन आपके पास प्रभाव के प्रयास की स्थिति की आकस्मिकता के प्रति अपने व्यवहार और आपके आपके नियंत्रण वाले संसाधनों को अनुकूलन बनाने की योग्यता होना और संवाद संदेश इस तरह प्रेषित करना कि लोग इसे आसानी से समझ सके और स्वीकार कर सके। इनमें से प्रत्येक सक्षमता अलग-अलग होती है एवं इसके लिए विकास की अलग-अलग पहल अपनानी होती है। और यहाँ तक आपका इसमें राइट आंसर मिल जाएगा। देखिए प्रत्येक मूल्य सक्षमता के लिए क्या आवश्यक है, तो देखिए यहाँ पर बताया गया कि प्रत्येक सक्षमता अलग-अलग होती है एवं इसके लिए विकास की अलग-अलग पहल अपनानी होती है, यानी कि इसके अधिगम में विविध पहल को क्या करनी पड़ती है, अपनानी पड़ती है। इसलिए हमारा ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर। आपने भी ऑप्शन डी ही राइट आंसर लगाया होगा आशा करता हूं। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि व्यक्ति के व्यवहार में कौन सी बात परिवर्तन लाती है। तो यहाँ पर पहला दिया गया नेतृत्व शैली, बी है प्रबंधकों को स्थितिजन्य सहायता और सी है संगठन के सी है संगठन में अन्य लोगों के साथ अधिगम परिणामों को साझा करना और डी है सक्षमताओं को अलग-अलग करना। ठीक है, तो आपको जहां से पैराग्राफ आपने पढ़ के छोड़ा था वहां से आगे पढ़ना है, फिर उसके बाद से इस क्वेश्चन का आंसर आपको यहां पर मिलेगा, डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली मिलेगा। उदाहरण के लिए निदान संज्ञानात्मक या मस्तिष्क की प्रकृति होता है और इसके लिए विचार कौशल आवश्यक होता है। अनुकूलन व्यवहार की प्रकृति में निहित होता है और इसके लिए व्यवहारिक अभ्यास आवश्यकता होती है, यानी व्यवहारिक अभ्यास की आवश्यकता होती है। और संवाद प्रक्रिया उन्मुखी है एवं इसके लिए अधिगम और प्रक्रिया के मुख्य चरणों के अंतर निर्भरता आवश्यक होती है, क्योंकि इन तीनों सक्षमताओं के लिए विविध ज्ञान और कौशल आवश्यक होते हैं। अतः हम शुरू की गई प्रक्रियाओं को कैसे जारी रख सकते हैं। व्यवहार परिवर्तन प्रक्रिया शुरू करने का मुख्य बिंदु अपने आपके अपने संगठनों में आपके द्वारा अन्य लोगों से सीधी की गई बातों को साझा करना जो है, यहाँ पर आपका राइट आंसर मिल गया है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पूछा गया कि व्यक्ति के व्यवहार में कौन सी बात परिवर्तन लाती है। तो यहाँ पर देखिए आपको दूसरी लाइन में मिल जाएगा कि व्यवहार परिवर्तन प्रक्रिया शुरू करने का जो मुख्य बिंदु आपके अपने संगठन में आपके द्वारा अन्य लोगों से सीधी की गई बात को साझा करना होता है। तो यहाँ पे संगठन में अन्य लोगों के साथ अधिगम परिणामों को साझा करना, ये जो है व्यक्ति व्यवहार में परिवर्तन लाती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 14 का जो है आपका option number C right answer हो जाएगा और आपने ही, आपने भी जो है सी आंसर जो है कमेंट बॉक्स में जवाब दिया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 15 और ये गद्यांश वाला लास्ट क्वेश्चन हमारा हो जाएगा। तो देखिए गद्यांश से क्या आशय निकलता है इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है, ठीक है। यहाँ पे गद्यांश से क्या आशय निकलता है उसके संदर्भ में कुछ निष्कर्ष या आशय दिए गए हैं और इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है नीचे दिए गए, ठीक है। तो पहला यहाँ पर है संगठन में एक समान भाषा वाले लोगों से पक्षपात रहित फीडबैक मिलेगा। बी है लोगों के व्यवहार में परिवर्तन होता रहता है। सी ऑप्शन है लोगों का व्यवहार नेतृत्व प्रभावित करता है और डी है भावनाएँ और मानव व्यवहार अलग-अलग और इनकी व्याख्या आसानी से की जा सकती है। और नीचे दिए गए विकल्प के अनुसार अपना सही आंसर आप सभी को बताना है। तो देखिए यहाँ पर आपको जहाँ से आपने पढ़ के छोड़ा है पैराग्राफ को वहाँ से पढ़ना होगा, फिर आपको जो है राइट आंसर इस क्वेश्चन का मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक हमने पढ़ा था पैराग्राफ को, फिर इसके बाद से पढ़ेंगे। दो चीज़ें घटित होती हैं जब साथ करने वाले लोगों की भाषा एक समान होती है। पहला यह कि वे एक दूसरे को फीडबैक देते हैं और बहुत तार्किक भावनात्मक रूप से एक दूसरे की मदद करते हैं, जिससे व्यवहार प्रभावित होता है। दूसरा यह कि जब अनुसरण करने वाले महसूस करने लगते हैं कि उनके प्रबंधक स्थितिजन्य नेतृत्व का उपयोग कर रहे हैं, तब प्रबंधक नहीं बल्कि उनका व्यवहार निर्धारित करता है कि उनके साथ किस नेतृत्व शैली का उपयोग होगा। तो देखिए यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का, option A, option B, option C और डी में से वो आपका ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, यानी कि ए और सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। संगठन में एक समान भाषा वाले लोगों से पक्षपात रहित फीडबैक, जो कि यहाँ पर दिया गया है कि पहला यह कि एक दूसरे को फीडबैक देते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद से जो है यहाँ पर सी हो जाएगा लोगों का व्यवहार नेतृत्व को प्रभावित करता है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे दिया गया है, ठीक है। नेतृत्व देखिए यहाँ पे दिया गया स्थितिजन्य नेतृत्व का उपयोग कर रहे हैं तथा प्रबंधक नहीं बल्कि उनका व्यवहार निर्धारित करता है कि उसके साथ किस नेतृत्व शैली का उपयोग होगा, यानी कि लोगों का व्यवहार जो है किसी नेतृत्व को प्रभावित करता है, इसलिए हमारा ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर। तो इस प्रकार से जो है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करने हैं। वीडियो फास्ट लगे तो मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि वीडियो को पॉज करिएगा, उसके बाद से क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, फिर कमेंट बॉक्स में जवाब देने का प्रयास करिए। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 16। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि जब संप्रेषण कक्षागत शिक्षण के उद्देश्यों को पूरा कर देता है तो यह क्या कहलाता है। इन चारों विकल्पों में से असाधारण हो जाता है, बी व्यक्तिक हो जाता है, सी कार्यात्मक हो जाता है और डी बाध्यकर हो जाता है। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में आपको लिख के बताना है।
ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर कार्यात्मक हो जाता है। जब संप्रेषण कक्षागत शिक्षण के उद्देश्यों को पूरा कर देता है तो वो क्या हो जाता है, कार्यात्मक हो जाता है। देखिए यहाँ पर कार्यात्मक संप्रेषण के द्वारा मूल आवश्यकताएं पूरी हो जाती हैं, लेकिन जब शिक्षक कक्षागत शिक्षण के दौरान विद्यार्थियों की आवश्यकताओं तथा शिक्षण के उद्देश्यों को पूरा कर देता है तो वह कार्यात्मक संप्रेषण कहलाता है। और जब कोई विद्यार्थी जो अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए संघर्ष करता है तो उसकी आवश्यकताओं को दूसरों तक पहुंचाना कार्यात्मक संप्रेषण के अंतर्गत आता है। तो आशा करता हूं क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा और इस क्वेश्चन का आंसर भी आपने ऑप्शन सी लगाया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 17। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से प्रभावी संप्रेषण के लिए किसे मनोवैज्ञानिक अवरोध कहा जा सकता है। तो देखिए जब अगर आप प्रभावी संप्रेषण करते हैं तो कुछ मनोवैज्ञानिक अवरोध उत्पन्न होते हैं, उन्हीं अवरोधों के बारे में यहाँ पर दिया गया है और नीचे इन चारों विकल्पों में से आपको सही आंसर बताना है। तो पहले मैं अवरोध को बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर ए दिया गया वर्णनात्मक संदेश, बी है अन्य मानसिकता, ठीक है, सी है लिखित शब्दों पर अधिक भरोसा, डी है सीमित प्रतिधारणा और ई है आपकी तार्किक व्यवस्थापन और एफ है विचारों का प्रवाह। तो क्या इस क्वेश्चन में ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही है? कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। वीडियो पॉज करिए, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, फिर अपना आंसर देने का प्रयास करिए। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी सी डी, आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा बी और सी और डी। तो देखिए क्वेश्चन में यही पूछा गया कि प्रभावी संप्रेषण के लिए किसे मनोवैज्ञानिक अवरोध कहा जा सकता है, अन्य मानसिकता को और लिखित शब्दों पर अधिक भरोसा को और सीमित प्रतिधारणा। तो देखिए यहाँ पर ये तीनों आपके राइट हो जाएंगे मनोवैज्ञानिक अवरोध के अंतर्गत, इसलिए हमारा ऑप्शन बी क्या है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको भी आप समझ लीजिए। देखिए प्रभावी संप्रेषण में जो है कई सारे मनोवैज्ञानिक अवरोध उत्पन्न होते हैं, तो उनमें जो है यहाँ पर तीन ही दिए गए हैं, लेकिन कुछ और हैं उनको भी आप याद कर लीजिए, अगर क्वेश्चन मॉडिफाई करके आपसे पूछा जाए तो आप उसका आंसर कर पाएँ। तो देखिए सबसे पहले होता है इसमें अल्पधारणीयता और दूसरा चयनात्मक दृष्टिकोण और तीसरा अनावश्यक मिश्रण और चौथा है संचार पर अविश्वास और पांचवा है अपरि अपरिपक्व मूल्यांकन और छठवां है संवेग और सातवां है मनोवृत्ति और आठवां है हीन भावना। ठीक है, तो ये सभी जो है प्रभावी संप्रेषण के लिए मनोवैज्ञानिक अवरोध के रूप में काम करते हैं, जिसमें अल्पधारणता है, चयनात्मक दृष्टिकोण यानी आप शब्दों को बोलने से पहले किस प्रकार से उसका चयन करते हैं, अनावश्यक मिश्रण यानी किसी बात को कहने में आप उसमें कई सारे शब्दों का मिश्रण बेवजह करते हैं, और संचार पे अविश्वास यानी जब आप बातचीत करते हैं तो आपको अपने शब्दों पर भरोसा नहीं है, अपने संचार पर भरोसा नहीं है, और अपरिपक्व मूल्यांकन, संवेग आपकी गति कहीं ज़्यादा या कम नहीं है, आपकी मनोवृत्ति कैसी है, ये सभी प्रभावी संप्रेषण के लिए मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक अवरोध के रूप में काम करते हैं। तो ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा और आशा करता हूँ कि आपने भी ऑप्शन बी राइट आंसर लगाया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 18। देखिए इसमें पूछा जा रहा है अभिकथन और ये तर्क वाला क्वेश्चन है। तो अभिकथन ए में दिया गया संप्रेषण में मानवीय पक्ष विद्यार्थियों को सहभागी बनाता है। तर्क क्या दिया गया कि प्रौद्योगिकी संचलित कक्षीय परिवेश में अध्यापक की संप्रेषणात्मक भूमिका द्वितीयक होती है। अब उपयुक्त कथनों का अवलोकन करना है हमें और निम्नांकित विकल्पों में से जो सर्वाधिक उत्तर, जो यानी कि सबसे बेहतर उत्तर लगता है इन चारों विकल्पों में से, उसका जवाब जो है कमेंट बॉक्स में देना है। क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है, इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर ए सही है परंतु आर आपका गलत हो जाएगा। ए क्या है, सही है, परंतु आर आपका क्या है, गलत है। इसको अच्छे से समझ लेते हैं। देखिए, संप्रेषण में मानवीय पक्ष विद्यार्थियों को सहभागी बनाता है, जो कि सही है। संप्रेषण में मानवीय पक्ष विद्यार्थियों का शिक्षण प्रक्रिया से भावनात्मक जुड़ाव स्थापित करता है, जिससे उनकी इस संपूर्ण प्रक्रिया में सहभागिता क्या होती है, बढ़ती है। इसलिए हमारा अभिकथन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, लेकिन तर्क में क्या बताया गया कि प्रौद्योगिकी संचलित कक्षीय परिवेश में अध्यापक की संप्रेषणात्मक संप्रेषणात्मक भूमिका द्वितीयक होती है, जबकि ऐसा नहीं होता है। ठीक है, प्रौद्योगिकी संचलित कक्षीय परिवेश में अध्यापक की संप्रेषणात्मक भूमिका द्वितीयक होने की बात जो है पूरी तरीके से असत्य है, गलत है, क्योंकि प्रौद्योगिकी आधारित कक्षीय वातावरण में शिक्षक का दायित्व और भी बढ़ जाता है और उसकी दक्षता उसे प्राथमिक भूमिका में ला देती है, जिससे शिक्षण प्रभावी तथा गुणवत्तापूर्ण हो जाता है। और यहाँ जो है ये हमें पता है कि प्रौद्योगिकी आधारित शिक्षण से तात्पर्य शिक्षण में डिजिटल संसाधनों और इसके साथ साथ कंप्यूटर, इंटरनेट आदि के माध्यम से शिक्षण कार्य हैं। ठीक है, तो जिसके वजह से यहाँ पर जो है आपका प्रौद्योगिकी संचलित कक्षीय परिवेश में अध्यापक की संप्रेषणात्मक भूमिका द्वितीयक होती है, ये गलत है, ये प्राथमिक होती है। ठीक है, तो यहाँ पे ये तर्क गलत है और अभिकथन आपका राइट हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन सी क्या है हमारा राइट आंसर। और आपने भी ऑप्शन सी राइट आंसर लगाया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 19 और देखिए ये सूची वन और सूची दो के साथ हमें मिलान करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सूची वन में संप्रेषण का प्रकार दिया गया है, सूची दो में यहाँ पे जो कि मेंशन नहीं, ठीक है, सूची दो में आपकी विशेषताएं दी गई हैं, यानी कि किस संप्रेषण के प्रकार की क्या विशेषता है उसके साथ हमें क्या करना है, मैच करना है और नीचे दिए गए चार विकल्पों में से हमें सही आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आइए इसे मैच कर लेते हैं और वीडियो को पॉज करके जो है आप इसे मैच करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देने का प्रयास करिए। तो देखिए ये हमारा जो है पहला सीधा, ये जो मैच करेगा आपका वो मैच करेगा तीसरे के साथ। यहाँ पे सीधा संप्रेषण का प्रकार ऊपर से नीचे की तरफ होता है, ये इसकी विशेषता है। और बी जो है क्षैतिज, और ये इस मैच करेगा आपका चौथे के साथ। क्षैतिज संप्रेषण का प्रकार अभिविन्यत अफवाह जो है इसकी विशेषता है। और सी जो है वृत्तीय, तो ये मैच करेगा आपका किसके साथ, पहले के साथ मैच करेगा।
अभिविन्यास प्रति प्रतिपूर्ति यानी फीडबैक जो है ओरिएंटेड ये होता है आपका वृत्तीय। और डी जो है आपका क्रियान्वित परक, ये आपका मैच करेगा किसके साथ, दूसरे के साथ। अंतर्वैयक्तिक जो है इसकी विशेषता होती है। तो देखिए जिस प्रकार से हमने मैच किया उसके अकॉर्डिंग जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी क्या है आपका राइट आंसर। अब देखिए एक एक करके मैं सबके बारे में बता देता हूँ। सीधे आ, सीधा जो है संप्रेषण का प्रकार, देखिए सीधा संप्रेषण या ऊर्ध्वाधर संचार संप्रेषण का वह माध्यम है जिसमें अधीनस्थ से उच्चतर या उच्चतर से अधीनस्थ की ओर संप्रेषण होता है, या और यह दो प्रकार का होता है, अवरोही तथा आरोही, इसे आपको याद रखना है। और बी जो है क्षैतिज, क्षैतिज संप्रेषण किसी भी समस्या के त्वरित समाधान के लिए यानी तुरंत समाधान के लिए ऐसा संचार है जो प्रकार्यों एवं स्तरों से परे चला जाता है। और क्षैतिज संप्रेषण को अभिविन्यास अफवाह भी कहते हैं, जो कि यहाँ पर मेंशन किया गया है। और फिर सी जो है आपका वृत्तीय, देखिए वृत्तीय संचार से यह आशय है कि कुछ व्यक्तियों के मध्य आपस में संप्रेषण से है, यानी कुछ व्यक्तियों के आपस में संप्रेषण से ही जो है वृत्तीय संप्रेषण का यहाँ पे पूरी तरीके से मतलब है, और जिसमें सीमित मात्रा में विकेंद्रीकरण पाया जाता है। इस विधि का प्रयोग मीटिंग, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस आदि में किया जाता है। मीटिंग के दौरान जो गोल टेबल होता है और उसके किनारे किनारे पे सभी लोग बैठे होते हैं और वहाँ पे ये वृत्तीय जो है संप्रेषण होता है। उसके बाद से डी जो है क्रियान्वित परक, देखिए क्रियान्वित परक संप्रेषण का संबंध उत्तर वैयक्तिक संचार से है, जहां संप्रेषण दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य होता है तथा जिसमें प्रतिपुष्टि त्वरित गति से मिलती है, और इस तरह के संप्रेषण का उपयोग साक्षात्कार एवं समाचार संकलन आदि में किया जाता है। तो यहाँ पर आशा करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गए होंगे सभी संप्रेषण के प्रकार, और आपने भी जो है ऑप्शन सी जो है राइट आंसर लगाया होगा। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। देखिए इसमें पूछा जा रहा है नीचे दो कथन दिए गए हैं, कथन को पढ़ना है, फिर उसके बाद से इन चारों विकल्पों में से सही आंसर हमें बताना है। देखिए कथन पहले में दिया गया कि अध्यापक द्वारा कक्षा में अनुन्यायात्मक संप्रेषण का अर्थ उसके द्वारा दी गई सूचना के प्रारूप को विद्यार्थियों के लिए स्वीकार्य बनाता है। कथन दो दिया गया है यहाँ पर कि यदि यह संस्थानिक स्तर पर होता है तो इसके पीछे छवि निर्माण का प्रयोजन है। तो उपयुक्त कथनों का अवलोकन करना है हमें और निम्नांकित विकल्पों में से सही उत्तर का चुनाव करना है। क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही, इसको आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। कथन पहला और कथन दूसरा क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर इसे आप याद रखिएगा, इसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। देखिए कथन एक के अनुसार जो है अध्यापक द्वारा कक्षा में अनुन्यायात्मक संप्रेषण का अर्थ है अध्यापक द्वारा दी गई सूचना के प्रारूप को विद्यार्थियों के लिए स्वीकार्य बनाना है। जहां अनुन्यायात्मक संप्रेषण से आशय संप्रेषण की ऐसी विधि से है जिसके द्वारा प्रेषक प्रेषक जो है प्रेषित की मनोवृत्ति में लाभकारी परिवर्तन लाता है, जिससे शैक्षिक उद्देश्यों की पूर्ति होती है, जिसके कारण से यहाँ पर आपका कथन पहला क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर यही बताया गया है। उसी प्रकार से कथन दूसरा भी आपका राइट आंसर हो जाएगा और आशा करता हूँ कि ऑप्शन ए जो है आपने राइट आंसर इस क्वेश्चन का लगाया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 21 और ये एक मैथ का क्वेश्चन है एज से रिलेटेड, ठीक है। तो इसको पढ़ते हैं, फिर इन चारों विकल्पों में से जो है आपको इसको सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना है। तो एक व्यक्ति की आयु अपने पुत्र की आयु से 30 वर्ष अधिक है और 5 वर्ष पहले उसकी आयु अपने पुत्र की आयु की 6 गुना थी, पुत्र की आयु कितनी होगी? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है, डी सही है। आपको कमेंट बॉक्स में जो है सॉल्व करके बताना है, बाकी हम यहाँ पे सॉल्व करके आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या करना होगा कि 5 वर्ष पूर्व व्यक्ति के पुत्र की आयु कितनी होगी, चूंकि हमको पता नहीं है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, x मान लेंगे, पुत्र की आयु बराबर x हो जाएगा। फिर उसके बाद से दूसरा स्टेप हमारा होगा यहाँ पे पाँच वर्ष पूर्व व्यक्ति की आयु। अब पाँच वर्ष पूर्व जो है उस व्यक्ति की आयु, अभी बच्चे की आयु हमने देखा, वर्ष पूर्व व्यक्ति की आयु ये हमारा हो जाएगा सिक्स एक्स, चूंकि यहाँ पे दिया गया है, देखिए यहाँ पर दिया गया कि पाँच वर्ष पहले उसकी आयु अपने पुत्र की आयु से छः गुना था, तो सिक्स एक्स हो जाएगा। फिर अगला जो स्टेप हमारा इसमें हो जाएगा, वर्तमान में व्यक्ति की आयु तब कितनी हो जाएगी, वर्तमान में व्यक्ति की आयु कितना हो जाएगा यहाँ पे, देखिए यहाँ पे हो जाएगा आपका सिक्स एक्स प्लस फाइव हो जाएगा। फिर उसके बाद से नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है कि फिर उसके बाद यहाँ पे व्यक्ति के पुत्र की आयु, यानी वर्तमान में व्यक्ति के पुत्र की आयु कितनी हो जाएगी, यहाँ पे पुत्र की आयु यहाँ पर आपका हो जाएगा ब्रैकेट में x plus five, ठीक है। यहाँ पे पाँच वर्ष पहले दिया गया है तो हमने यहाँ पे पाँच वर्ष मेंशन कर दिया है। अब आपको क्या करना है, इसे सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पे मैं सॉल्व करके दिखाता हूँ। पहले आपको सिक्स एक्स यहाँ पे रखना है, फिर माइनस एक्स बराबर आपका कितना हो जाएगा तीस वर्ष, जो कि यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। एक व्यक्ति की आयु अपने पुत्र की आयु से तीस वर्ष अधिक है, तो सिक्स एक्स माइनस एक्स बराबर कितना हो गया तीस वर्ष, ठीक है। तो फिर यहाँ पे फाइव एक्स या बच्चे की आयु के ऊपर हम बात कर रहे हैं तो बराबर कितना हो गया तीस वर्ष। फिर उसके बाद से हम क्या करेंगे, यहाँ पे x बराबर तीस बटे में आपका हो जाएगा पाँच। जब इसे कटाते हैं आप तो यहाँ पे आपको छः मिल जाएगा, ठीक है। तो फिर पुत्र की वर्तमान में आयु ज्ञात करेंगे तो यहाँ पर हमने एक इक्वेशन बनाया था x plus five, तो x हमने यहाँ पर निकाला x की वैल्यू, तो इसको क्या करेंगे यहाँ पे इसके साथ क्या कर देंगे, रख देंगे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा हमारा छः प्लस पाँच, और इसको सॉल्व करने के बाद कितना आ जाएगा आपका ग्यारह वर्ष, ठीक है। तो पुत्र की आयु निकल कर कितनी आ गई, ग्यारह वर्ष। इस प्रकार से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। देखिए मैथ के सवाल की जितने ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतने आसानी के साथ आप इसको सॉल्व कर लेंगे। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 22। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नांकित श्रृंखला में से अगली संख्या क्या होगी। ये रीजनिंग का सवाल है और इसे आपको सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। पहला इसका ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे छिहत्तर, बी चौरासी, सी अंठानवे और डी एक सौ चार। तो एक यहाँ पे श्रृंखला क्रम दिया गया है चार, बारह, अट्ठाईस, बावन और यहाँ पे जो खाली जगह बचा यहाँ पर क्या होगा, तो इसे पहले सॉल्व करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे हम लिख लेते हैं पहले सीरीज इसमें क्या चल रही है। देखिए संख्या बढ़ती है धीरे धीरे तो वहाँ पे संख्याएं जुड़ रही होती हैं और तेज़ी से जब बढ़ती हैं संख्याएं तो वहाँ पे गुणा होता है, ठीक है। और घट रही हैं धीरे धीरे तो माइनस होता है, तेज़ी से घट रही हैं तो डिवाइड हो रहा है। तो ये सारे तरीकों को हमें देखना होता है कि आखिर सीरीज में क्या चल रही है। तो देखिए यहाँ पे जब हम इन दोनों के बीच का डिफरेंस देखेंगे चार और बारह का, तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि आठ, देखिए आठ यहाँ पे आपका हो जाएगा आठ गुणते वन, ये इक्वेशन होगा आपका, ठीक है। क्योंकि आप जैसे सोच रहे हैं कि नहीं आठ इसमें ऐड होगा तो बारह हो गया, लेकिन आगे जब इसको आप इक्वेशन चेक करेंगे सीरीज का तो वो उस प्रकार से नहीं होगा, ठीक है। फिर उसी प्रकार से यहाँ पे आगे जब हम बढ़ते हैं तो ये फिर से आपका आठ गुणते दो जो कि सोलह हो जाएगा और सोलह में बाईस जब जोड़ेंगे तो सॉरी सोलह में जब बारह जोड़ेंगे तो आपका अट्ठाईस आ जाएगा। फिर उसी प्रकार से यहाँ पे आठ गुणते तीन जब ये चौबीस इसको सॉल्व करेंगे चौबीस आएगा, चौबीस को जब अट्ठाईस में जोड़ेंगे तो बावन हो जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पे आपका आठ गुणते चार हो जाएगा और आठ चौके बत्तीस और बत्तीस को जब बावन में जोड़ेंगे तो हमारा आंसर क्या निकल के आएगा, चौरासी। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा इस खाली जगह के ऊपर, ठीक है। तो सीरीज आपको सबसे अच्छी बड़ी बात है कि सीरीज पता करना होगा कि पूरे इक्वेशन में क्या सीरीज चल रही है, संख्याएं तेज़ी से बढ़ रही हैं, घट रही हैं, और उसी के अकॉर्डिंग जो है अपना जो है मेथड यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व करना है। आशा करता हूँ क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री और ये भी मैथ का क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं। एक वाहन चालक, देखिए वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को सॉल्व करके इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए क्योंकि आप प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। एक वाहन चालक 150 किलोमीटर दूर स्थिति सॉरी स्थित किसी स्थान पर 50 किलोमीटर घंटा की औसत गति से जाता है और 30 किमी घंटा की गति से वापस आता है, तो इस पूरी यात्रा में उसकी औसत गति कितना है, इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। तो औसत गति हमें ज्ञात करना है। तो सबसे पहले क्या करना होगा हमें, देखिए पहली जो यहाँ पे दूरी है 150 है, ठीक है, दोनों को हमें निकालना है। तो सबसे पहले दूरी क्या है हमारी 150 है और उसके बाद से आप कितने स्पीड से ये जा रही है, 50 किलोमीटर की स्पीड से जा रही है। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो तीन घंटा हमारा निकल के यहाँ पे आ जाएगा जाने का टाइम। देखिए इसका फार्मूला भी मैं बता देता हूँ, औसत चाल कैसे निकालते हैं, औसत चाल बराबर कुल दूरी आपका हो जाएगा, कुल दूरी डी से मैं इंडिकेट कर देता हूँ डिस्टेंस, कुल दूरी और फिर कुल आपका टाइम हो जाएगा, टी से मैं इसको इंडिकेट कर देता हूँ। तो ये फॉर्मूला लगा के जो है आप इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने क्या बताया था कि सबसे पहले आपको जाने की जो दूरी है, यहाँ पे दूरी टोटल 150 किलोमीटर है और जाने में जो है जो टाइम लग रहा है उसे निकालना है हमें। तो उसके लिए 150 को लिखेंगे ऊपर, फिर उसके बाद स्पीड नीचे लिखेंगे और उसके बाद से इसको जब डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हमारे तीन घंटे आ जाएंगे। तो उसी प्रकार से आने का भी टाइम हम निकाल लेंगे, ठीक है। दूरी कितनी है हमारी 150 और आते वक्त क्या स्पीड हमारी है, 30 की स्पीड है। तो जब इसे कटाएंगे, इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना यहाँ पे निकल के आएगा आंसर, तो ये पाँच घंटा निकल के आ जाएगा। तो टोटल समय कितना लग रहा है, पाँच घंटा। और फिर औसत निकालने का मैंने बताया कुल दूरी और कुल समय, तो इक्वेशन हम क्या करेंगे यहाँ पे अपना जमाएंगे, ठीक है। तो टोटल डिस्टेंस, डिस्टेंस जो है आपका 300 किलोमीटर है, डेढ़ सौ प्लस डेढ़ सौ, ठीक है। फिर बटे में टाइम कितना है, तीन प्लस पाँच, यानी तीन घंटा जाते वक्त और पाँच घंटा आते वक्त, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे हम सॉल्व करेंगे। तो जब ऊपर जोड़ते हैं तो हमारा कितना आ जाएगा यहाँ पे 300 बटे में यहाँ इसको जोड़ेंगे तो आठ आ जाएगा। और इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमारा जो आएगा वैल्यू वो होगा सैंतीस पॉइंट फाइव जो है किलोमीटर घंटा जो है आपका ये निकल कर आएगा आंसर। तो आप देखेंगे ऑप्शन में आपका यहाँ पे बी जो है राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो इस प्रकार से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, आशा करता हूँ क्लियर भी हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 24 और ये भी एक मैथ का क्वेश्चन है। इसमें चक्रवृद्धि, चक्रवृद्धि ब्याज जो है ज्ञात करना है। तो ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को देता हूँ एज ए होमवर्क और इसको सॉल्व करके आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताएंगे, ठीक है। और हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 25। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 25, इसको भी देखते हैं। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नांकित शब्द श्रृंखला में अलग पद क्या है। तो यहाँ पे ये आपका रीजनिंग का एक सवाल है, इसको हमें सॉल्व करना है। तो कमेंट बॉक्स में इसको सॉल्व करके जो है आप आंसर बताएंगे। आइए इसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो खाली ये गैप है, यहाँ पे क्या आएगा, कौन सा शब्द आएगा इन चारों में से, वही हमें जो है फाइंड करना है। तो सॉल्व करने के बाद ही पता चलेगा। तो देखिए बी पहले लिख लेते हैं हम शब्दों को, बी डी एफ, फिर उसके बाद से ई जी आई, फिर उसके बाद से एच जे एल, ठीक है। तो ये तीन शब्द हैं और यहाँ पे मैं कामा देके डैश डैश कर देता हूँ क्योंकि अगला जो है शब्द हमें क्या करना है, निकालना है। तो आप जब यहाँ पे इक्वेशन जमाएंगे तो बी और ई के बीच में जब देखेंगे तो तीन लेटर का आपको फ़र्क नज़र आएगा, यानी तीन लेटर बाद जो है ई आता है। फिर उसके बाद से जब फिर से आप यहाँ पे जी के साथ देखेंगे डी से जी के बीच में प्लस तीन लीटर का यहाँ डिफरेंस आपको दिखेगा। उसी प्रकार से फिर से आई के बीच में आप देखेंगे तो प्लस तीन लीटर का फ़र्क आपको दिखेगा, यानी तीन तीन लेटर के बाद जो है अगला लेटर आ रहा है। उसी प्रकार से ई के बाद एच में देखेंगे आप तो तीन लेटर का फ़र्क नजर आएगा, ई एफ जी एच। उसी प्रकार से जी के बाद जे में प्लस तीन लेटर का फ़र्क दिखेगा और आई के बाद एल में तीन लेटर का फ़र्क आपको दिखेगा। ठीक है, तो तीन तीन लेटर के बाद जो है अगला लेटर आ रहा है। तो उसी प्रकार से एच के बाद जो है आपका तीन लेटर बाद क्या आएगा, देखिए एच के बाद तीन लेटर के बाद तीन लेटर बाद जो है आपका के आएगा यहाँ पर। ठीक है, के प्लस तीन बाद के आएगा। फिर जे के बाद तीन लीटर के बाद क्या आएगा, यहाँ पे तीन शब्द के बाद जो है लेटर के बाद जो है आपका यम आएगा। फिर इसके बाद यल के बाद तीन लीटर के बाद क्या आएगा, ओ आएगा। तो के एम ओ जो है यहाँ पर जो गैप वाली जगह है, खाली जगह, ये शब्द आपका आएगा। तो आशा करता हूँ कि ये आपको सीरीज समझ में आ गई होगी किस प्रकार से जो है लेटर अगला आ रहा है। प्लस तीन होता जा रहा है लेटर और अगला जो लेटर आ रहा है वो उसको यहाँ पे लिखा गया है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number A K M O. ठीक है फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हमने 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे जो कि प्रीवियस ईयर में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। और यहाँ पे जो मैथ और रीजनिंग और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और डीआई के जो क्वेश्चन होते हैं, अगर उनको आप प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको अच्छे से अगर आप सॉल्व करते हैं तो आपके आने वाले जो एग्ज़ाम है उसमें जो भी इन सेक्शन से क्वेश्चन पूछे जाने वो आसानी के साथ बन जाएंगे। और मेरा प्रयास रहेगा कि एग्ज़ाम होने से पहले आपको मैं मैक्सिमम क्वेश्चन जो है प्रैक्टिस सेट के रूप में और जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन क्वेश्चन पेपर पूछे गए हैं उनको सॉल्व करा दूं, ताकि आपको परीक्षा में किसी भी प्रकार की समस्या ना हो। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। और इसके साथ ही साथ किसी भी क्वेश्चन को लेकर डाउट होता है, समझ में नहीं आता है, तो कमेंट बॉक्स में आप जो है ज़रूर लिखकर मुझे बताइए। ठीक है, कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताइए। और इसके साथ साथ वीडियो कहीं से भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए मैक्सिमम दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी इस वीडियो से हेल्प मिल सके। क्योंकि जो कुछ हम प्रोवाइड करते हैं आप सभी को वो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। तो अगर आपकी हेल्प हो रही है इससे तो दूसरों को शेयर करिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और रही बात कि वीडियो लेट क्यों आया, तो उसके पीछे भी बहुत सारा कारण है। कल मैंने एक वीडियो शूट किया था, डेढ़ घंटे के आसपास का था, और उसमें मैंने 50 क्वेश्चन रखा था। प्रीवियस ईयर 2020 का क्वेश्चन पेपर था और उसको काफ़ी कुछ मैंने डिटेल में सॉल्व कराया था। लेकिन एडिटिंग करने में उसमें हो क्या गया था कि आवाज़ तो आ रही थी लेकिन जो वीडियो है आगे नहीं बढ़ रही थी, यानी क्वेश्चन चेंज नहीं हो रहे थे और वीडियो पूरा ख़राब हो गया। और उस वीडियो को बनाने में तीन से चार घंटे मुझे लगे थे, लेकिन वो वीडियो क्या हो गया, पूरी तरीके से ख़राब हो गया और सारा मेहनत जो है पानी में मिल गया। तो काफ़ी समस्याएं होती हैं, काफ़ी प्रॉब्लम्स होता है, आ, लेकिन मैं उसको बताता नहीं हूँ आप सभी को, क्योंकि मेरा मेन मोटो है कि आपकी हेल्प करना है, चाहे कोई भी प्रॉब्लम मुझे हो।
और उसके साथ ही साथ डेटा प्रॉब्लम भी है, कभी-कभी इंटरनेट ही नहीं चलता है, वीडियो अपलोड करने में भी समस्या है, और उसके साथ साथ इतने सारे क्वेश्चन को टाइप करने में तो बहुत सारी समस्या है। लेकिन उन समस्याओं के बीच भी मैं आपकी जो है रेगुलर मदद करने का प्रयास करूंगा और कंटिन्यू वीडियो देने की मैं कोशिश करूंगा। आज ये एक वीडियो आपको मिल गया, फिर इसके बाद से भी आज मैं आपको एक वीडियो दूंगा और प्रयास रहेगा कि रेगुलर आपको वीडियो मिले ताकि आप अपने एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएँ। इसके साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है इस प्रकार से, तो उसको आप यहाँ पे ऑन कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे लगभग UGC net से रिलेटेड जो है वीडियो तो प्रोवाइड ही होते हैं प्रिपरेशन से रिलेटेड, और जो इन्फॉर्मेशन आती है UGC net से संबंधित वो भी यहाँ पर आपको मिलते रहेंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ।